नमस्कार, रुआ आज तक देख रहल बानी और हम रुआ साथे बानी आई नैना आज रुआ खातिर खबर लेके आईल बानी उहो भोजपुरी में तो आई खबर के शुरुआत कईल जाए आज इसराइल और हमास के बीच युद्ध के चुथा दिनबा भारत और अमेरिका समेत कई गो देश इसराइल का साथे खड़ा बाड़े मंगलवार के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी इसराइल के पीम बेंजामिन नेतन्याहू से फोन पर बात कई ले पीम मोधी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के माध्यम से इजानकारी देले बाड़े पीम मोधी ये पोस्ट में लिखले की हम प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से फोन पर बात कई नी उनुका फोन कॉल अवुरी वर्तमान स्थिती के अपडेट खाती धन्यवाद भारत के जनता एक अठिन समय में इजराइल के संगे मजबूती से खड़ाबा इजराइली सेना गाजा पट्टी के चारो और से घेर लेहलस ताकि आतंकवादी कवनों सफलता ना पा सके एह दोरान जब हमास के एगो टेंक आगे बढ़त देखल गई तए इजराइली सेना उकरा पा भी बंबारी भाईल दरसल शनिचर के सबेरे हमास के आतंकी हमला के बाद से इजराइली सेना बदला लेबे के आग में जरत बा एही से हमास के सबक सिखावे खातिर तेजी से हमला करे के आहवान कर रहल बा इजराइली सेना के एह कार्रवाई के बाद गाजा पट्टी में तबाही के नजारा देखाई देता अवुरी पूरा इलाका मलबा में बदल गईल बा एकराबाद जनता में दहशत मचलबा इजराइली हमला के बारे में बतावल गिलबा हर विसफोट के बाद लोग सुरक्षित जगह के और भागत देखाई देता रहे हमास के आतंकवादी के संगे संगे आम लोग भी कुछलल जाता रहे इजराइली हमला से टकराए वाला लोग अपना प्रियजन के अस्पताल ले जाए मैं छटपटाद देखाई देता रहे एह तीवर बंबारी का बीच लोग सुरक्षित जगह पर शरण लेबे के चाहत बा बाकिर इजराइली सेना पूरा गाजा पट्टी के तबाह करे के किसम खिलेबा अईसना में गाजा पट्टी के कवनों जगह सुरक्षित निखे एही से आतंक के साया में रहे वाला लोग भागे के मझबूर हो जाला अपना जान के सुरक्षा खातिर भारी संख्या में लोग लगातार गाजा पट्टी छोड रहल बा इसराइल युद्ध पर भारत में राजनीतिक विवाद जारी बा भारत के भीतर भी धार्मिक तर्ज पर लोग के राय कम बेसी बटल लुकद बा भाजपा खुलेयाम इसराइल के समर्थन करदबा जबकि दोसरों दल फिलिस्तीनी के अधिकार के बात करदबाड़ी इसराइल पर हमास हमला के बाद भाजपा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पी लिखले की कालह इसराइल पी कायरता से आतंकी हमला के सामना करे के पडल वाम पंथी के आरोप, मोधी सरकार फिलिस्तीन के अंदेखी कर रहलबा, कांग्रेस पर भाजपा के हमला, तुष्टी करण खातिर आतंकियन के समर्थन करदबा आज कोट दिल्ली शराब नीती मामला में गिरफतार आम आदमी पार्टी के राज्य सभा सांसद संजय सिंह के एडी रिमांड के 13 अक्टूबर तक बढ़ा दिहलस सिंह के 4 अक्टूबर के मनी लांडरिंग के मामला में एडी गिरफतार कईले रहे एकराबाद उनुका के 5 दिन के एडी रिमांड पर भेज दिहल गई रिमांड खतम भिला का बाद मंगल का दिने एडी उनुका के कोट में पेश किलिस जहां कोट उनुकर एडी हिरासत बढ़ा दिहल सी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बढ़ भाई और नीतीश सरकार के मंत्री तेज प्रताप यादव आजू समराट चौधरी पर खिसियाईल लुकलन उपना पिता के नाम लेके बिहार भाजपा अध्यक्ष समराट चौधरी से भिड़ गई ले भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष के लालू यादव पर दिहल बयान पर नाराज तेज प्रताप यादव त समराट चौधरी के महाभारत के शकुनी चाचा के बेटा तक बतवले तेज प्रताप यादव बतवले की समराट चौधरी शकुनी चाचा के बेटा हवें जे महा भारत करावे के काम करवले रहले एतनेना समराट चौधरी के हैसियत पभी सवाल उठवले बिहार के वन एवं पर्यावरन मंत्री तेज प्रताप यादव समराट चौधरी से पूछ ले कि समराट चौधरी के किसन हैसियत बा उ कहले की लालू प्रसाद यादव के सोजा उनुकर हैसियत कुछ हो नई खे असल में समराट चौधरी लालू प्रसाद यादव के ट्वीट के जवाब देद घरी लालू यादव के सामाजिक कैंसर बतवले रह ले बॉलिवुड के सबसे योग्य बैचलर सल्मान खान के ब्याह फिल्मी हलकन में सबसे गरम विशयबा भाईजान के ब्याह होखद देख के सब के हुचाहद बा एही बीच काल हू अभिनेता ऐसन तस्वीर शेयर किलन जवना का बाद लोग के लागे लागल कि दबंग खान के आपन सोलमेट मिल गिल बा ताजा तस्वीर शेयर करत सल्मान खान खुलासा कैले की मिस्टरी गरल उनुकर प्रेमिका ना बालुक उनुकर भतीजी अलीजेह अगनी होत्रीबा सल्लू मिया फोटो शूट के तस्वीर अपना भतीजी के संगे शेयर कैले बाड़े तो यी भोजपुरी भाशा में आज के बढ़का खबर रहे जवन सुर्खी बन गईल। हमनी के इक कंटेंट कैसन लागल कमेंट करके जरूर बताएं। काल हफेरू हमनी के भोजपुरी भाशा में बढ़ खबर लेके रुआ खातिर मौजूद रहम जा। फिर अपन खयाल राखिएं जा।